delhi metro के एयरपोर्ट लाइन का विस्तार कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को अपने जन्मदिन के मौके पर दिल्ली के नए मेट्रो स्टेशन का उद्घाटन किया, लेकिन इस उद्घाटन कार्यक्रम में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को न्योता नहीं मिला। दरअसल आम आदमी पार्टी को रास नहीं आया। वहीं arvind kejriwal कैबिनेट में मंत्री saurabh bhardwaj ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और पीएम नरेंद्र मोदी को वसुधैव कुटुंबकम की याद दिलाई है। दरअसल एक बातचीत के दौरान saurabh bhardwaj ने कहा, मात्र एक हफ्ते पुरानी बात है कि दुनिया भर के देशों के प्रमुखों के सामने पीएम नरेंद्र मोदी ने वसुधैव कुटुंबकम कह रहे थे। पूरा विश्व एक परिवार है, सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास की बात कर रहे थे। आप अपने देश में 3 बार चुने गए एक मुख्यमंत्री को मेट्रो के उद्घाटन में नहीं बुलाते, ये तो बहुत ही छोटी बात है। एक तरफ अपनी महान बातें कहते हैं और आपको जानने वाले लोग ये कहते हैं कि आप विश्व स्तरीय नेता बन गए हैं। आप अपने देश की राजधानी के मुख्यमंत्री को मेट्रो के उद्घाटन में नहीं बुलाते और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, पहले भी नहीं बुलाया था। बता दें कि आम आदमी पार्टी के सांसद sanjay singh ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी। sanjay singh ने एक्स पर लिखा, मोदी जी आपने राजनीति की न्यूनतम मर्यादाएं भी समाप्त कर दी हैं। जिस दिल्ली मेट्रो में 50% पैसा दिल्ली की arvind kejriwal सरकार ने लगाया है, उसके उद्घाटन समारोह में दिल्ली के सीएम को आमंत्रित न करना आपकी दुर्भावना भरी सोच को उजागर करता है। arvind kejriwal से इतनी नफरत करके क्या हासिल कर लोगे मोदी जी। वहीं केजरीवाल सरकार की एक और मंत्री atishi मरलेना ने कहा कि हमें इस बात का दुख है कि दिल्ली मेट्रो के नए स्टेशन के उद्घाटन के मौके पर arvind kejriwal को बुलाने के बारे में सोचा तक नहीं गया, जबकि दिल्ली मेट्रो केंद्र और दिल्ली सरकार का एक संयुक्त वेंचर है। जिस दिन से DMRC बना है उसी दिन से उसमें आधा पैसा केंद्र और आधा पैसा दिल्ली सरकार का लगा है। केंद्र और दिल्ली सरकार के समन्वय से ही दिल्ली मेट्रो जैसा शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर दिल्ली में खड़ा हुआ है। atishi ने कहा कि ये दुख की बात है कि जो पार्टी खुद को दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बताती है वो 2 किलोमीटर की मेट्रो लाइन के उद्घाटन के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री को नहीं बुला सकते थे क्या। उन्होंने कहा कि pm modi को पार्टी लाइन से ऊपर उठकर सोचना चाहिए, क्योंकि वो देश के प्रधानमंत्री हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने द्वारका सेक्टर 21 से नए मेट्रो स्टेशन यशोभूमि द्वारका सेक्टर 25 तक Delhi airport metro express line के विस्तार का उद्घाटन किया। pm modi ने इस दौरान दिल्ली मेट्रो में सफर भी किया। मेट्रो के अंदर प्रधानमंत्री मोदी ने यात्रियों से बातचीत भी की थी। इस एक्सटेंशन लाइन के उद्घाटन से अब नई दिल्ली से यशोभूमि द्वारा सेक्टर 25 तक यात्रा करने में अब लगभग 20 मिनट का ही समय लगेगा। मेट्रो के इस भाग से जुड़ने की वजह से अब नई दिल्ली से यशोभूमि द्वारा सेक्टर तक एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन की कुल लंबाई 24.9 किलोमीटर हो जाएगी।